Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Design. फ्रेंड्स, हम लोगों ने पिछली वाली क्लास में Long Blouse की Drafting देखा था, तो हम लोगों ने उस वीडियो में पेपर में cutting नहीं किया था। आज के इस वीडियो में हम लोग पेपर की cutting सीखने वाले हैं, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मैंने एक पेपर ले लिया है, जैसे कि ये हमारा पूरा कपड़ा होता blouse का। अब हम इसको ऐसे ही डबल फोल्ड करेंगे। इसके हम फ्रंट पार्ट अलग और बैक पार्ट की अलग cutting करेंगे। अगर आप दोनों को एक साथ में रखना चाहते हो तो ठीक है, इसको आप डबल फोल्ड कर लो। डबल फोल्ड करने के बाद इसको फोर फोल्ड करेंगे। अगर अलग-अलग कट करना है तो हम दोनों कपड़ों को अलग-अलग कर लेंगे, इसके बाद कट करेंगे, लेकिन मैं इसमें दोनों को साथ में कट कर रही हूँ। ऐसे हमको कर लेना है, ऐसे फोर फोल्ड में ले लेना है कपड़े को। अब हम कपड़े के बंद भाग की तरफ से अपने blouse की नाप लेंगे। तो जितनी भी हमारी blouse की लेंथ रखनी है उसमें से हम एक इंच प्लस करके लेंगे। ये मैंने लिखवाया था लंबाई प्लस एक इंच, क्योंकि इसमें हमारी प्लेट नहीं पड़ती है कहीं भी, इसलिए हम सिर्फ एक इंच लेते हैं। इधर और इधर, इधर से पड़ेंगे तो इधर हम थोड़ा ज़्यादा एक्स्ट्रा कपड़ा लेंगे, लेकिन इधर साइड हम सिर्फ एक इंच प्लस करके लेंगे। मान लो ये हमारी लंबाई है blouse की, एक इंच उसमें हमने प्लस कर लिया। अब इतने पे प्लस करने के बाद ये पूरी लाइन हमको ऐसे ही ड्रॉ कर लेनी है। ये लाइन ड्रॉ करने के बाद अब ये जो हमारा कपड़ा है बंद भाग की तरफ से, इधर से हम अपने गले के लिए निशान लगाएंगे। फ्रेंड्स, अब हम लोग गले के लिए निशान कितने पे लगाते हैं, ये निशान हम ढाई इंच या तीन इंच पर लगाते हैं। तो अगर हेल्दी लेडीज़ का है तो तीन इंच पर लगाएंगे, अगर नॉर्मल लेडीज़ है तो हम ढाई इंच पर लगाएंगे। ये हमने गले का निशान ले लगा लिया। अब हमको गले की लेंथ जितनी आप चाहो उतनी ले सकते हो आगे का, लेकिन आगे का अक्सर छः इंच ही रहता है, ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े छः इंच, बस इतना ही रहता है। आप अपने अकॉर्डिंग कर लीजिएगा, जो भी शेप देना हो आप दे सकते हो, गोल गला बनाना हो या वी गला बनाना हो, जो भी शेप आपको देना है दे दो। इसके बाद अब हम कपड़े के बंद भाग की तरफ से अपना शोल्डर का नाप लेंगे। अगर आपको शोल्डर पता है तो ठीक है, नहीं तो पाँच छः सात इंच पर लगाते हैं, जैसे कि मैंने पिछली वाली वीडियो में बताया था अपने मेथड वाले वीडियो में, तो वही हिसाब से हमको निशान लगा लेना है, जैसे भी लेडीज़ का बना रहे हैं, ठीक है। अब हम आर्म होल के लिए निशान लगाएंगे, तो यह भी हमको अपने क्लाइंट के हाइट के अनुसार लगाना होता है। तो मैंने आपको बताया था पिछली वाली वीडियो में, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसको वॉच कर लीजिएगा, उसके बाद इस वीडियो को देखिएगा तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। अब हम इसको क्या करेंगे, ये लाइन कहाँ तक लाएंगे, तो ये लाइन लाने के लिए सबसे पहले हमको चेस्ट का नाप लेना होगा। चेस्ट का हम फोर्थ पार्ट करेंगे और इधर से बिल्कुल कपड़े के बंद भाग से यहाँ पे फोर्थ पार्ट का निशान लगाएंगे।
इसके बाद इसमें हम तीन इंच प्लस कर सकते हैं। अगर ज़्यादा कपड़ा है तो तीन इंच कर लो, अगर कम है तो दो इंच में भी काम हो जाएगा। अब हम यहाँ से ऐसे एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे, ये एक बॉक्स बना लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आर्म होल में हमें गहराई देनी होती है, तो ये हम ढाई डेढ़ इंच पर करते हैं। डेढ़ इंच पर फ्रंट पार्ट में करते हैं और बैक पार्ट में हम दो इंच पर करते हैं। तो ये हमने निशान लगा लिया और ऐसे निशान लगाने के बाद इसमें हम ऐसे गोलाई दे देंगे। ये गोलाई देने के बाद अब हमने ये निशान लगाया था अपना मार, यानी कि ये नाप वाला था और ये मार्जिन वाला था। अब हम क्या करेंगे, अपने कमर का निशान लगाएंगे। तो कमर का जितना भी हमारा फोर्थ पार्ट है उसे निकाल लेंगे और उसमें भी अगर हम यहाँ तीन इंच प्लस कर रहे हैं तो यहाँ भी तीन इंच प्लस कर लेंगे। इसके बाद अब हमको हिप लेना है, तो हिप का हम सबसे नीचे निशान लगाएंगे। तो हिप का हम फोर्थ पार्ट निकालेंगे, वो निशान लगाएंगे और तीन इंच प्लस कर लेंगे। अगर हमने यहाँ पे तीन इंच किया है तो यहाँ भी तीन इंच करेंगे, ठीक है। अब हम ये निशान मिला लेंगे, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये तीनों निशान हमको मिला लेना है। फ्रेंड्स मैंने ये निशान मिला लिया है। अब हमको क्या करना होता है, इधर से नीचे की तरफ से हम नापेंगे चार इंच, तो चार इंच तक हमको छोड़ना होता है इधर कोने में। ये हम सिलाई नहीं लगाते हैं, इतना हम छोड़ के सिलाई लगाते हैं। अब हम क्या करेंगे, इधर से बिल्कुल बंद भाग की तरफ से कपड़े के अपने चेस्ट का दसवां भाग निकालेंगे। दसवां भाग निकालने के बाद इधर निशान लगाएंगे। तो ये हमको टक्स लगाने के लिए निशान लगाना होता है, तो ये निशान लगाया। इसके बाद अब हम ऊपर से बस्ट पॉइंट नापेंगे। बिल्कुल शोल्डर से हमको रखना है अपना इंची टेप और नीचे की तरफ हमको अपना बस्ट पॉइंट नाप लेना है। जितना भी हमारा बस्ट पॉइंट है उसमें से हाफ इंच प्लस करना है। तो हाफ इंच प्लस करने के बाद वो निशान लगा देंगे हम। ये निशान लगाने के बाद अब हमको यहाँ पे डाट बनाना होगा, ठीक है। यहाँ से नीचे की साइड हम डाट बनाएंगे। तो फ्रेंड्स अब हम यहाँ से जो बस पॉइंट पे नाप लगाए थे इसके अगल बगल हमने ऐसे डॉट बना लिया है। ये डॉट हमें कितना लंबा रखना होता है, पाँच इंच, छः इंच, सात इंच। तो ये हमें अपने क्लाइंट की हाइट के अनुसार रखना होता है, यानी कि जिसका हम blouse बना रहे हैं। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, बिल्कुल ऐसे ये वाले निशान से जो हमने नीचे निशान लगाया था ऐसे निशान मिलाते हुए बिल्कुल जाएंगे नीचे से ऐसे निशान लाइन ड्रॉ कर लेनी है। ये ऐसे लाइन ड्रॉ करने के बाद हमको ऐसे करना है, ये वाला निशान हमको मिला देना है ऐसे। तो ये हम अगर प्रिंसेस कट हमको बनाना है तो ठीक है, हम ऐसे कट करेंगे। अगर प्रिंसेस कट नहीं बनाना है तो सिर्फ हम ये डॉट ऐसे ही लगा लेंगे निशान। इसमें सेम ऐसे ही हम सिलाई लगा लेंगे, इसको हम कट नहीं करेंगे। सिलाई लगाने के बाद अगर आप चाहो तो कट कर सकते हो, अगर नहीं चाहो तो नहीं कट करो, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इधर हाफ इंच और एक्स्ट्रा फ्रंट पार्ट के लिए फ्रेंड्स ये हम हाफ इंच और डाउन कर लेते हैं अपना आर्म होल।
इसके बाद फ्रेंड्स हमको ये अपना शोल्डर डाउन करना होता है। अगर आप फ्रंट पार्ट का गला बड़ा बना रहे हो और बैक पार्ट का भी बड़ा बना रहे हो तो फिर इसको हम गले की तरफ से डाउन कर देंगे। ऐसे हाफ इंच इधर से नीचे की तरफ हाफ इंच लेंगे, ऐसे डाउन कर देंगे। इधर हमारा पूरा कपड़ा रहेगा। अब हम इसको ऐसे बिल्कुल साइड से जो हमने निशान लगाया उसको हम कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इतना मैंने कट कर लिया है। इतना कट करने के बाद अब हमको बैक पार्ट निकाल देना है। फ्रंट पार्ट के हमें ये जो हमने आर्म होल ज़्यादा हाफ इंच हमको डाउन करना होता है तो उसकी cutting कर लेंगे। हम इसमें क्या करेंगे, अगर हमको प्रिंसेस कट वाला बनाना है तो हम इसमें भी cutting करके सिलाई लगाएंगे। अगर हमको प्रिंसेस कट नहीं बनाना है तो सिर्फ बीच से cutting कर लेंगे। अगर आप आगे साइड बटन लगा रहे हो तो इसको कट कर लोगे और इसको कट करने के बाद आप इस डॉट को सबसे पहले इधर भी छाप लोगे और दोनों साइड ऐसे ही हमको ये डॉट बना लेना है और डॉट में ही केवल सिलाई लगा लेनी है। अगर आप प्रिंसेस कट बना रहे हो तो इसको भी कट करके सिलाई लगा लोगे और इसमें सिलाई ऐसे दोनों को जोड़ लेंगे और नीचे की साइड हम यहाँ तक सिलाई लगाते हैं। इतना नीचे की साइड से हम चार इंच छोड़ के ही सिलाई लगाते हैं, जिससे कि नीचे की साइड तक बिल्कुल हमें फिटिंग नहीं करनी होती है। तो फ्रेंड्स I hope आप लोगों को इसकी cutting समझ में आई होगी Long Blouse की। तो इसकी हम फुल डिटेल के साथ में हम कपड़े में भी सीखेंगे आने वाले वीडियो में। फ्रेंड्स आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो, समझ में आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.